गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। उनमें पता लगा था कि तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। अब आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि मिश्र वाक्य में आने वाले उपवाक्य क्या होते हैं। यहाँ पर आपको एक बात समझनी है कि हमेशा उपवाक्य मिश्र वाक्य से ही बनते हैं, मिश्र वाक्य में ही उपवाक्य आते हैं। जैसे इसके मिश्र वाक्य के तीन उपवाक्य होते हैं, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। आपने नाइन्थ में पढ़ा था संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण, तो ये तीन होते हैं, लेकिन यहाँ पर मिश्र वाक्य में इनके तीन उपवाक्य होते हैं, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। आज हम सबसे पहले जानेंगे संज्ञा उपवाक्य है क्या। जैसा कि आपको पता ही है, किसी व्यक्ति, वस्तु के स्थान के बोध को जो शब्द उसका बोध कराते हैं वे संज्ञा कहलाते हैं। तो यहाँ पर संज्ञा उपवाक्य वे उपवाक्य हैं जो वाक्य में संज्ञा पद के स्थान पर आते हैं, अर्थात जो संज्ञा की जगह आते हैं वे और वही प्रकार्य करते हैं, मतलब वही कार्य करते हैं जो संज्ञा कार्य करता था, उसी प्रकार्य को संज्ञा पद कहते हैं। ठीक है, अब है संज्ञा उपवाक्य की पहचान। अब हम इसको किस तरह से पहचानेंगे? इस उपवाक्य की पहचान के लिए वाक्य की क्रिया पर क्या शब्द से प्रश्न किया जाता है, अर्थात जब हम किसी वाक्य से क्या रूपी प्रश्न करते हैं और तब जो हमें उत्तर मिलता है वही संज्ञा उपवाक्य होता है। ठीक है, हम अपने आप से क्या क्या रूपी प्रश्न करेंगे और उसी वाक्य में जो उत्तर हमें मिलेगा वही संज्ञा उपवाक्य होगा। उदाहरण के लिए आप देखिए, जैसे अध्यापक बोले कि कल वे कक्षा नहीं लेंगे। यहाँ पर अध्यापक बोले प्रधान उपवाक्य है कि समुच्चय बोधक अव्यय है, कल वे कक्षा नहीं लेंगे संज्ञा उपवाक्य है। अब यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि संज्ञा उपवाक्य कौन सा है? तो मैंने यहाँ पर आपको कहा था कि हम यहाँ पर प्रश्न पूछेंगे, क्वेश्चन करेंगे, तब हम, और वो क्वेश्चन क्या होगा, क्या शब्द से होगा, कौन, कैसे, क्यों, ये शब्द नहीं आएंगे, सिर्फ क्या होगा। अध्यापक बोले, अध्यापक क्या बोले, हमने ये क्वेश्चन करना है, अध्यापक क्या बोले, तो इसका उत्तर हमें मिल जाएगा कि कल वे कक्षा नहीं लेंगे। तो जो उपवाक्य में उत्तर मिल रहा है वही संज्ञा उपवाक्य है। दूसरा है, लोग कह रहे थे कि कल बिजली नहीं आएगी।
अब यहाँ पर लोगों से पूछा जाएगा, लोग क्या कह रहे थे? तो यहाँ पे भी देखिए क्या रूपी प्रश्न किया जा रहा है, लोग क्या कह रहे थे? तो इसका उत्तर मिलेगा कि कल बिजली नहीं आएगी तो ये संज्ञा उपवाक्य है। बस हमें यहाँ पर ये ध्यान रखना है। एक दूसरा सरल तरीका संज्ञा उपवाक्य को समझने का है कि संज्ञा उपवाक्य हमेशा की समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़ा होता है। ये आपको याद रखना है कि जहाँ पर की से स्टार्ट होता है वह संज्ञा उपवाक्य। अब यहाँ पर देखिए, अध्यापक बोले कि कल वे कक्षा नहीं लेंगे, यहाँ पर की है तो हमको समझना होगा कि यहाँ पर संज्ञा उपवाक्य होगा। लोग कह रहे हैं कि कल बिजली नहीं आएगी तो ये वाक्य उपवाक्य भी की से शुरू हो रहा है तो यहाँ पर संज्ञा उपवाक्य है। अब है विशे, क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण उपवाक्य, वाक्य में क्रिया विशेषण पद के स्थान पर आते हैं और क्रिया की विशेषता बताते हैं। ठीक है, जैसे उतना ही बोलो जितना आवश्यक हो। अब यहाँ पे देखिए कोई समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है, कोई यहाँ पर क्वेश्चन नहीं किया जा रहा है। उतना ही बोलो जितना आवश्यक है, एक प्रधान उपवाक्य होगा, दूसरा क्रिया विशेषण उपवाक्य होगा। उतना ही बोलो प्रधान उपवाक्य, जितना आवश्यक हो क्रिया विशेषण उपवाक्य, मतलब इसकी क्रिया बता रहा है वो, क्रिया की विशेषता। दावत में उसने इतना खाया जितना दस लोग नहीं खा सकते, तो ये क्रिया विशेषण है, क्रिया की विशेषता बता रहा है। अब तीसरा है विशेषण उपवाक्य। विशेषण उपवाक्य वे उपवाक्य हैं जो संज्ञा पद की विशेषता वैसे ही बताते हैं जैसे कोई विशेषण पद बताता है। ठीक है, देखिए ये जो संज्ञा पद की जो विशेषता है ये उसी तरह बताता है उपवाक्य जो विशेषण पद का कार्य होता है। इसकी पहचान कर्ता कौन सा कौन सी शब्द से प्रश्न किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे एक बात ध्यान रखने की है कि जिस तरह से संज्ञा उपवाक्य में क्या रूपी प्रश्न किया जाता है, उसी तरह विशेषण उपवाक्य में कर्ता से कौन सा कौन सी शब्द से प्रश्न किया जाता है। इस चीज को आपने ध्यान रखना है कि जहाँ पर कौन सा कौन सी शब्द से प्रश्न किया जा रहा है वहाँ पर विशेषण उपवाक्य है। जैसे पिताजी ने वह मकान बेच दिया जो पुराना था।
अब यहाँ पर कर्ता से प्रश्न पूछा जाएगा, पिताजी ने कौन सा मकान बेच दिया? तो जो उत्तर हमें मिलेगा वो विशेषण उपवाक्य होगा। तो यहाँ पर उत्तर मिल रहा है, जो पुराना हो गया था। अब यहाँ पर देखिए, यह भी, ये वाक्य भी जो है समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़ा है, जैसा संज्ञा उपवाक्य जुड़ा था। सिर्फ़ इसकी पहचान क्या है? यहाँ पर क्या से प्रश्न किया जा रहा था और यहाँ पर कौन सा, ठीक है? यहाँ पर हमने कौन सा या कौन सी समुच्चय कौन सा कौन सी रूप में शब्द में प्रश्न किया जाता है। दूसरा एग्जाम्पल देखिए। मेरी वह कमीज फट गई जिसे पापा दिल्ली से लाए थे। अब यहाँ पर हम प्रश्न पूछेंगे कि कौन सी कमीज फट गई, तब उत्तर मिलेगा कि पापा दिल्ली से लाए थे। कौन सी कमीज फट गई? जो पापा दिल्ली से लाए थे। तो ये प्रधान उपवाक्य हो गया, समुच्चय बोधक अव्यय हो गया और विशेषण उपवाक्य हो गए। तो बच्चों, आज आपने ये समझ लिया कि मिश्र वाक्यों के कितने उपवाक्य होते हैं और कौन-कौन से होते हैं, उनको समझने का कौन सा आसान तरीका है। अब इसमें आपने ये अभ्यास कार्य करना है। इसमें आपको प्रश्न उत्तर दिए जाएँगे, प्रश्न दिए जाएँगे, इनके उत्तर आपने पिछली वीडियो से भी देखकर उनके उत्तर आपने कंप्लीट करने हैं। उसी तरह रेखांकित उपवाक्यों के भेद लिखिए, ये क्वेश्चन है। ये वही है जो मैंने अभी आपको पढ़ाया कि उपवाक्यों के कौन-कौन से भेद हैं। तो तीन भेद थे, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य। तो ये जो मैंने आपको वाक्य दिए हैं, इनमें से आपने वही उपवाक्य छांटकर उनके भेद लिखने कि किसमें संज्ञा उपवाक्य है, किसमें विशेषण उपवाक्य है और किसमें क्रिया विशेषण। नेक्स्ट है, ये वाक्य चेंज करने हैं आपने। मैंने आपको यहाँ पे सरल वाक्य बना के दे रखे हैं, आपने इनको मिश्र वाक्य में बदलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। निर्देशानुसार मतलब जो हमारा अलग से लिखा रहता है उसके अनुसार आपने ये वाक्यों को बदलना है। जैसे मैं जल्दी से बाहर आकर ओले देखने लगा, तो ये सरल वाक्य है, इसको आपने मिश्र वाक्य में बदलना है। सेकंड को आपने संयुक्त वाक्य बनाना है। फिर है आपका, उन्हें लगता था कि नमक एक सामान्य मुद्दा है, इसको आपने सरल वाक्य बनाना है। नेक्स्ट है मिश्र वाक्य। तो ठीक है, ये हो गया आपका निर्देश। जैसे आपको निर्देश दिए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको वाक्य बदलने हैं। लास्ट है आपका निम्नलिखित वाक्यों को सरल वाक्य में बदलिए। ये जो वाक्य हैं आपने इन सबको सरल वाक्य बनाना है।